नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज बात करेंगे हम छोटे बच्चों की आंखों में जो येलोनेस, पीला पीला यानी कि एक पस जैसा दिखाई देता है, दोनों आंखों में हो सकता है या सिंगल में भी हो सकता है। बच्चा सुबह जागता है तो दोनों आंखें चिपक जाती हैं आपस में, एक पीला पीला कलर का डिस्चार्ज सा होता है, वो ड्राई हो जाता है और चिपक जाती है, बच्चा आंखें नहीं खोल पाता प्रॉपर। तो उस कंडीशन में, उस केस के लिए कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो इस परेशानी से आपकी बच्चों की आंखों को सुरक्षित रख सके? क्योंकि इस तरीके की परेशानी होती है, ये डेली का एक नियम सा बन जाता है। दो चार पाँच दिन आपको ऐसा लगता है कि शायद नॉर्मल है, कॉमन है, हो जाएगा, लेकिन जब ये काफ़ी समय लगातार बना रहता है, बच्चा रोज़ इसी परेशानी से गुजरता है, बार बार उसकी पलकें चिपक जाती हैं, आंखों में पीलापन गंदा गंदा सा, आप साफ करते करते थक जाते हैं कि हर घंटे दो घंटे में ये आ जाता है। काफ़ी डॉक्टर्स को दिखाने के बाद में, ट्रीटमेंट लेने के बाद में भी ये यदि सही नहीं होता है तो कुछ मेडिसिन और एक छोटी सी एक्सरसाइज है वो आप कीजिए। इस चीज़ से बहुत जल्दी आपको छुटकारा मिल जाएगा, आपके बच्चे की आंखें हैं बिल्कुल खूबसूरत बनी रहेंगी। काफ़ी पीडियाट्रिक्स डॉक्टरों से बात करके ये चीज़ आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन है, कौन सी एक्सरसाइज है, वो पीडियाट्रिक्स से कंफर्म करके ही आपको बता रहा हूँ। बहुत अच्छे से नॉर्मल से आप कर सकते हैं घर पे ही, इस चीज़ से आप छुटकारा दिला सकते हैं, इससे वो चिपके नहीं, क्योंकि वो एकदम से येलो येलो सा एक गम सा चिपक जाता है, पस जैसा, वो ड्राई होता है तो और भी टफ हो जाता है। आप पलकों को अलग अलग करना यानी कि छुड़ाना एक दूसरे से बड़ा दुखदाई होता है बच्चे के लिए। जिन बच्चों को ये होता है, सबसे पहले गुनगुने पानी से, इतना गुनगुना कि बच्चे को किसी तरीके की कोई जलन वगैरह ना हो, आप उसमें हाथ डाल के देखें तो आपको एहसास ही ना हो कि पानी गर्म है या ठंडा। इस तरीके से साफ पानी से आप बच्चे की आंख को एक बार साफ कर लें। उसके बाद में जो एक्सरसाइज है, अंगूठे के ये जो प्रेशर होता है, इससे बच्चे के सिर को, बच्चे को लिटा लें अपने पैरों पे, दूसरा व्यक्ति उसके सिर को पकड़ लेगा, थोड़ा इससे वो इधर उधर मूव ना करे। थोड़ी सी तकलीफ होती है बच्चे को, लेकिन ऐसा कुछ डरने की ज़रूरत नहीं है, सब सही हो जाता है। तो इस अंगूठे के प्रेशर से जो ये यहाँ होता है नाक के जस्ट रूट पे, यानी कि आंख यहाँ पे टच होती है, एक छोटी सी ग्रंथि होती है, इसको इससे वन टू थ्री इस तरीके से दबाना है, तो ये डिस्चार्ज यहाँ से साफ हो जाएगा। ये दोनों आंखों में दोनों तरफ करना है, चाहे दिक्कत एक में है चाहे दोनों में है।
इस प्रेशर पॉइंट से हल्का हल्का सा इसको ऐसे दबाना है। आँख पे प्रेशर नहीं पड़े, सिर्फ ये छोटी सी ग्रंथि होती है, या इसको दबाना है हल्के हल्के से, इस तरीके से वन टू थ्री फोर, इससे गंदगी इस तरीके से निकल जाए। दोनों तरफ करना है, दिन में दो से तीन बार आप ये कीजिए। ये तो होगी एक्सरसाइज। सफाई ज़रूर रखिए, गुनगुने पानी से, बिल्कुल साफ पानी से ही इसको साफ करना है। पानी इतना गर्म हो कि बच्चे को जलन नहीं हो। जो होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें काम आती है वो है Argentum nitricum 30। सुबह शाम सुबह शाम दो दो बूंदें आधा चम्मच माँ के दूध में डाल के ही आप बच्चे को पिला दें। ये दिक्कत धीमे धीमे करके ख़त्म होती चली जाएगी। बच्चा यदि लगता है कि होठ ड्राई है लेकिन फिर भी वो पानी वगैरह या दूध वगैरह ढंग से नहीं ले रहा है, आपको लगता है कि पानी नहीं पी पाता, साफ रंग है उस बच्चे का, तो उसको आप Pulsatilla 30 की सुबह शाम सुबह शाम दो दो बूंदें दीजिए, उससे भी आपको आराम मिल जाएगा। डिस्चार्ज है वो येलो कलर का हो तो ही Pulsatilla यूज़ करनी है, अदरवाइज आप जनरली किसी भी केस में, चाहे डिस्चार्ज येलो है या किसी तरीके का है, Argentum nitricum 30 पोटेंसी ही यूज़ करें। बहुत अच्छी मेडिसिन है बच्चों की इस परेशानी को हटाने के लिए और आपके इस बच्चे की जो ये समस्या है ये सही हो जाएगी। दोस्तों जानकारी अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।